नमस्कार दोस्तों, जिस तरह से वर्षों के बाद आज हमारे देश के अंदर बच्चों के पास एक ऐसा विकल्प आया शिक्षा के अंदर जिसमें बच्चे अपनी योग्यता और क्षमता के अनुरूप अपना विषय चुन सकते हैं, तो मैं मानता हूँ एक बहुत अच्छा कदम है। लेकिन आज ये भी सोचने की जरूरत है कि हमारा जोर तो है कि बच्चों को आर्थिक रूप से मजबूत करें, लेकिन बच्चों का मानसिक रूप से मजबूत होना भी अति अनिवार्य है। इस विषय के ऊपर भी आज हमें मंथन करना पड़ेगा, विचार करना पड़ेगा। जिस मकान की नींव कमजोर है उस मकान के ऊपर हम कभी भी बहुमंजिला इमारत खड़ा करने की कल्पना नहीं कर सकते। जिस समाज की नींव कमजोर है उस समाज की उन्नति की कल्पना हम नहीं कर सकते हैं। ऐसे समाज का विनाश होना तय है। और समाज की जो बैकबोन है, समाज का जो आधार है, वो क्या है? वो हमारे बच्चे हैं, जिनके ऊपर काम हमें करना है। हमें सोचना है कि हमें कैसे अपने बच्चों को किस राह पे लेके आना है, किस सोच के साथ हमने अपने बच्चों को आगे भविष्य में उनसे किन उम्मीदों के अनुरूप काम लेना है, ये हमने सोचना है। आज अगर बच्चों को मानसिक रूप से मजबूत करना है ताकि हमारे बच्चे जो हैं वो हर प्रकार के नकारात्मक प्रभाव से टकराकर सकारात्मक ऊर्जा के साथ आगे निकले, ये तब संभव होगा जब बच्चों को बाल्यकाल से ही ऐसी शिक्षा दी जाएगी, सही सोच दी जाएगी और सही विचार दिया जाएगा। ये कैसे संभव है? सबसे बड़ी बात, हमारे देश के अंदर, भारत के अंदर 5000 वर्ष पहले Geeta लिखी गई, वेद व्यास जी ने लिखी और प्रभु श्री कृष्ण के मुख से जो एक एक शब्द निकला है उसका अभिप्राय अगर आज आप अपने जीवन के साथ कंपेयर करें तो आप हैरान होंगे कि उन्होंने जीवन की हर गुत्थी को सुलझा दिया है। हर विपत्ति का विवरण 5000 वर्ष पूर्व उन्होंने अपने हर शब्द में दे दिया। Geeta एक पवित्र ग्रंथ ही नहीं है, Geeta जीवन जीने की कला है, जीवन जीने का विज्ञान है। लेकिन कुछ उदर्डी लोगों ने, कुछ गलत लोगों ने, उपद्रवी लोगों ने Geeta को जन जन तक नहीं पहुंचने दिया, क्योंकि इन्होंने Geeta को एक विशेष समुदाय से जोड़ दिया, विशेष धर्म से जोड़ दिया। बल्कि Geeta के अंदर किसी भी अध्याय में किसी प्रकार के धर्म का विश्लेषण नहीं है। Geeta तो एक मानवता को आगे ले जाने का एक जरिया है, ज्ञान का भंडार है। तो इसे हमें समझना पड़ेगा, इस भंडार को हमें बच्चों तक पहुंचाना पड़ेगा। हर्बर्ट जॉर्ज एक विचारक और एक लेखक थे जिन्होंने कहा था कि जो हिंदुस्तान है ना, ये अपने आप में एक मजबूत राष्ट्र है, लेकिन हमारे देश के लोग ही धर्मवाद के साथ, संप्रदायवाद के साथ अपने ही लोगों को रोकने का काम कर रहे हैं, भारत को पीछे धकेलने का काम कर रहे हैं। इस सोच से बाहर लाने के लिए एक विशेष ज्ञान की जरूरत है, और वो ज्ञान कहां मिलेगा? Geeta के अंदर। आज भी यूएस में न्यू जर्सी विश्वविद्यालय के अंदर Geeta को एक कंपलसरी विषय के रूप में पढ़ाया जाता है। और भी बहुत सारे विद्यालय हैं जहां पे Geeta कंपलसरी विषय के रूप में बच्चों को पढ़ाया जाता है। लेकिन विडंबना ये है कि हमारे देश के अंदर आज भी Geeta को शिक्षा का जो एक अहम विकल्प है उसके रूप में स्वीकार नहीं किया गया। तो आज हमारे समाज को, हमारे देश को इसके ऊपर भी मंथन करने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर बच्चों को आर्थिक शिक्षा के साथ मानसिक शिक्षा भी मिलेगी तो बच्चों की जो रफ्तार है वो कई गुना बढ़ जाएगी, बच्चों की निर्णय क्षमता जो है वो कई गुना बढ़ जाएगी, बच्चों की जो सोचने की क्षमता है उसके ऊपर प्रभाव पड़ेगा और बच्चे हर विपत्ति में, हर नकारात्मक सिचुएशन में पूरी सकारात्मक ऊर्जा के साथ लड़ते हुए, हर विपत्ति की धज्जियां उड़ाते हुए जीवन में आगे निकलेंगे। तभी निकलेंगे जब उनका जो मार्ग है, जो उनकी मंजिल है, वो बिल्कुल बच्चों को क्लियर होनी चाहिए, साफ होनी चाहिए। और ये तभी साफ हो सकती है जब हम जो वैचारिक उलझने हैं इनसे मुक्ति पा लें।
तो साथियों, ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैं बस यही कहना चाह रहा हूं कि अगर आज Geeta को शिक्षा का एक अहम हिस्सा बना दिया जाए तो सोने पे सुहागे वाली बात होगी और हमारे बच्चों को और बेहतर शिक्षा मिलेगी। हमारे बच्चे और बौद्धिक रूप से, शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से मजबूत होंगे। तो ये था छोटा सा वीडियो। तो उम्मीद करूंगा कि शायद आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और हमेशा बने रहें अपने दोस्त yashpal chandel के साथ। तो इजाज़त देंगे, जय हिंद।